हालते हाल के सबब हालते हाल ही गई शौक में कुछ नहीं गया शौक की जिंदगी गई आजादे से पहले का ये लेखक आज भी रेखता की कहीं मैफिल रोशन करता है बेशक जॉन एलिया और्दू लिटरेचर के सबसे मशूर लेखक है सिर्फ उनकी कविताएं और शायरे ही नहीं बलकिं का चहरा भी आज तक पैसे कमाता है इस फेस अड़ों मर्चेंडाइज that is sold at upmarket stores in Delhi and at various literary festivals एलिया ने अपनी पहले किताब शायद उसको लिखने के लगबग 30 साल बाद पब्लिश की और उसके बाद तो क्या ही कहें एलिया की स्ट्रोंग मार्क्सिस फ्रीडिंग देखते ही देखते ना जाने कितना को ही दिल छो गई उनकी कविताएं जैसे अपनी मंदिल का रास्ता भेजो कुछ तो रिष्टा है तुम से कमबक्तों और वो शेह जो सिर्फ हिंदुस्तान की थी आज के लिटरेचर का एक बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है बलही आजादी के बाद है लिया पाकिस्तान चले गए बखेट है बस्टान को ट्रहिएं और रिष्टा को बेट्स के लिए और किस्तान चले लिए से लगे जाफ नेड़ जा लिएड़रे से लिएटाएं औरलोष्तान